Hey everyone, welcome to the Legal Majesty, feel the glory of law. आज हम MP accommodation and control act का बहुत ही Important टॉपिक समझने वाले हैं, जो है Section 12(1)(a)। तो ये पर्टिकुलर सेक्शन आपको MPCJ Mains में बहुत Important होने वाला है और हो सकता है इस पर्टिकुलर सेक्शन पर ही आपको MPCJ Mains में क्वेश्चन दिख जाए। तो चलिए समझते हैं Section 12(1)(a) क्या कहता है। Section 12(1)(a) कहता है कि अगर कोई टेनेंट ने ना ही पूरा जो बकाया हुआ रेंट है वो पे किया है और ना ही टेंडर किया है पे करने के लिए। हम सबको पता है अगर हम कोई, अ, घर किराए पर लेते हैं या फिर कोई, कोई भी ACCOMMODATION लिया जाता है तो लैंडलॉर्ड और टेनेंट के बीच में एक बहुत ही सिंपल कंसिडरेशन होता है और उसको हम रेंट कहते हैं। तो वो रेंट जो होता है वो टेनेंट की लाइबिलिटी होती है और लैंडलॉर्ड का राइट होता है। अगर टेनेंट उसमें डिफॉल्ट करता है और लैंडलॉर्ड ने उस टेनेंट को 2 मंथ का नोटिस दे दिया है और नोटिस सर्व होने के बाद में 2 मंथ के पीरियड के अंदर टेनेंट फिर भी रेंट नहीं डिपॉजिट कर रहा है, तो यहाँ से लैंडलॉर्ड के पास में 3 मंथ का टाइम होता है, 3 मंथ का लिमिटेशन होता है as per section 44 of MP accommodation act. तो ये 3 मंथ के अंदर लैंडलॉर्ड को कोर्ट में जाके कहना है, मतलब प्रॉपर सूट लगा के बताना है कि मेरा रेंट इसने नहीं दिया है। अब जैसे ही मैटर कोर्ट में जाता है तो कोर्ट उसको देखता है और फिर इशू करता है समन्स। समन्स इशू करने के बाद में टेनेंट के पास में 1 मंथ का टाइम और रहता है, ये उसको सेकेंड अपॉर्चुनिटी मिल रही है एक तरह से हम देखें तो। 1 मंथ के अंदर फिर भी वो नहीं दे रहा है तो फिर उसके बाद में जो है इस पे इविक्शन का सूट कंटिन्यू हो जाता है। एक और चीज, अगर यहाँ पे ये 1 मंथ के अंदर टेनेंट रेंट जो है वो पे कर देता है तो इविक्शन का सूट वहीं पे खत्म हो जाएगा। और अगर वहीं पे सूट खत्म हो गया और फिर वो कंटिन्यू करता है ACCOMMODATION को और फिर वापस से अगर टेनेंट 3 मंथ तक डिफॉल्ट करता है, अगर टेनेंट वापस से 3 मंथ तक डिफॉल्ट कर रहा है तो ये अपॉर्चुनिटी सेकेंड टाइम नहीं मिलेगी। तो thank you for watching this session and do like, share and subscribe the Legal Majesty.